Hello friends, welcome to Quikr Exam dot com. और आज हम एक इजी ट्रिक सीखेंगे जिससे हमें ये पता चल जाएगा कैसे डिफ्रेंशिएट करना है कौन से Direct Taxes हैं कौन से indirect Taxes हैं। जैसे ये काफ़ी एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है, सीधा टैक्स का नाम देखिए ये Direct है या indirect है। तो आज हम इस कन्फ्यूजन को दूर करेंगे। फ्रेंड्स, इसके पहले मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि जो Direct Taxes होते हैं वो हम डायरेक्टली हमारे इनकम से Direct गवर्नमेंट के अकाउंट में जमा करवाते हैं, और जो indirect होते हैं वो हम जैसे हमने कोई चीज़ बाय की मार्केट से और हमने उस पर कुछ टैक्स पे किया, वो indirect टैक्स है। फर्स्ट हम मूव करते हैं Direct Taxes की तरफ। Wipro dot co dot in एक सिंगल आपका वेबसाइट का एड्रेस भी हो सकता है, ये याद रखने में आसानी रहेगी। डब्ल्यू वी से हम कर सकते हैं वेल्थ टैक्स, प्रो से प्रॉपर्टी टैक्स, सी ओ से कॉर्पोरेट टैक्स, I N से इनकम टैक्स। जैसे आपको पता है कि विप्रो एक कॉर्पोरेट है तो ये कॉर्पोरेट टैक्स देता होगा, इनकम टैक्स के एम्प्लॉय देते होंगे, तो हम Direct Taxes की लाइन को indirect Taxes की लाइन से भी हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। आपको सिंगल एक लाइन याद रखना पड़ेगी, Wipro dot co dot in, इससे आपके Direct Taxes क्लेरिफाई हो जाएंगे। और सेकंड है होता है indirect Taxes. इसको हमने एक सिंगल लाइन फ्रेम की है, एक्सक्यूज़ मी। एक्सक्यूज़ मी को अगर हम पूरा देखें, एक्स ई एक्स से होता है एक्साइज टैक्स, सी यू से कस्टम टैक्स, एस सी से सर्विस टैक्स, एम से मार्केट टैक्स या वैट को आप ले सकते हो, ई से एंटरटेनमेंट टैक्स। तो होप फ्रेंड्स आपको अभी indirect Taxes और Direct Taxes में कंफ्यूजन नहीं होगी। अगर आप दो सिंपल लाइन याद रखते हो, विप्रो डॉट को डॉट इन और एक्सक्यूज़ मी, इससे आपको Direct Taxes और indirect Taxes में डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प हो मिलेगी और आपके एग्जाम में क्वेश्चन सही होंगे। फ्रेंड्स, ये कुछ हमारे लिंक्स हैं, यहाँ पे आप क्लिक करके रेगुलर अपडेट ले सकते हो। Thank you, thank you very much.